नमस्कार मैं राकेश शर्म और आप देख रहे हैं इंदूरिया टाइम्स जी हाँ दोगज की दूरी मास्क है बहुत जरूरी और बार-बार आथ होना बेहत है जरूरी संकर्ट तला नहीं है हाँ ये कह सकते हैं कि हम इतने जादूर तो जरूर हुए हैं कि हम डिस्टेंस में म आपने वाला चाहकर भी उसका पारण ना करे तो कोई क्या करे भारत जो कि अपने आपको एक सम्रद्ध भारत के रूप में देखना चाहता है चाहता है देश में वो तक्नीक हासिल करना ताकि इतने बड़े देश की अवाम को एक साथ वो एक निरो पिस्तती में महसूस कर स रेट पोल आकरके उन्होंने बारा सो रूपे की जो कोविड की जांच हुआ करती थी आज वो आट सो रूपे में कोविड की जांच उन्होंने उपलब्द करवा दी है जो की काबिले तारीफ है इतना ही नहीं यदि राजगी हॉस्पिटलों के संसादर सीमित हैं यदि वह पर वो सारी चीजे में पावर मुपस्तित नहीं है तो उन्होंने प्रदेश के तमाम निजी हॉस्पिटल के चिकिल्सकों संचालतों के साथ विजिट करके उन्हीं करने का प्रियास किया है कि हरे एक निजी हॉस्पिटल जो की कोविड जांच के एंतरकत आता है वह भी प् सारी पिंक सिटी जैपूर और बीच में यह है तो वह कोट पूटली केवल प्रदेश में दो ऐसी जगें थी जो जिले के बाद कोविड 19 को प्रभावित कर सकती थी वो था राजस्तान के चिकित्सा मंत्री रगु शर्मा के अपने कार्य छेत्र अजमिर का केकड़ी और जै से वो राजगी जिलाइस तरिया हॉस्पिटल का दरजा ले सका और ने के वाद दरजा ले सका बलकि इस छेत्र में बढ़ते वे कोविड पेशेंटों की संख्या को ध्याम में रखते हुए उन्होंने माननी हुख्यमंत्री मौदय को कन्वेंस किया और कन्वेंस ही नहीं कि बलकि एक करोड़ पांच लाख रुपए की राशी की उन्होंने कोविड जाच लेप के लिए स्विक्रत करवाई लेकिन बड़े अपसोस की बात है मौनिटरिंग के अभाव में ततपरता के अभाव में या मनी ट्रांसफर ना होने के अभाव में आज भी वो लेप संचाल अशी को लेकर जिस तरीके से मीडिया बाजी हुई है जिस तरीके से आप देख सकते हैं हेडलाइन्स बनी है टीवी चैनल सों अकबार हों सभी ने के वर एक ही बात प्रचारित की है कि एक करोड़ पांच लाप से लेप स्विक्रत हो गई है और मेरे कुछ साथी बंदों न जहां नहीं रखा कि लेप बनी भी है या नहीं बात करें हम यहां के पीम और डाक्टर चेतन रावत से तो उन्होंने बहुत साथ सब्सक्रतों में यह बात कही है अभी तर लेप संचारित दिये जाने के लिए वह स्वेम आश्वस्त नहीं है बहला आवाम को आश्वस्त कै इसे कर सकते हैं राशी की बात की जाए तो किवल बीस लाग रुपए की राशी को ट्रांसफर की गई है जिसमें उन्हींस लाग संथिंग की राशी वह सिविल और इलेक्रिकल वर्क के लिए और रडी दूसरे पिसी कारे के रूप में ट्रांसफर कर चुके हैं कहने का लोगे उस दौर की बड़ी सूर्खियां हुआ करती थी हरेक समाचात्र पत्र में उसने अपने अपने कला तकिसल चापा हर गयती दूसरे दिन कह था कि लिटी प्राप्त हुए दूसरा के रहा था सक्राव ज्यानी वेंटी लेटरं की परमार जैसे वीडियम हो में हो चली है लेकिन डॉक्टर डावर की इसी बात मानें तो इनका बहुत साथ सब्सक्राइब कहना यहीं है कि पहले से वीडियम के पास के वल तीन वेंटिलेटर थे इसके बाद में 17 वेंटिलेटर उपलंद हुए जे कुछ वेंटिलेटर को खोला अवश्च गया लेकिन उ एक और आरेचिवस के द्वारा सब्सक्राइब का एक आई सी वाड़ आदलोकारपण किया है मानिये मुख्य मंत्री अशोग गहलोग के द्वारा वहीं चैजिलों के पीसी आर लेब का शुमारम किया गया है ऐसे में कोट पुटली शेतरगी लेब जो अब तक संचालित हो तक रहे वोगे खांने चाहिये ती जिसकी लाशी स्वीकरत हो चुकी है जिसके वेश्डियलेटर ले हैं लेकिन कहीं उसका डेमो नहीं है कहीं मॉनिट्रिंग नहीं है और नहीं हैlles तो कैवल और कैवल किश्वाब यहां की जंता को जवाब देने के लिए कोई आन्हां की जिस तरीके से पब्लिक को गुम्राख कर रहा है केवल यही बज़रे ही के आज इंदोरिया टाइम्स ने ग्राउंड रिपोर्ट पेस्ट करने की कोशिश की है जब हम लोगों ने वीडिया राज की वीडियाम हॉस्पिटल में विजिट की वहाँ जागर देखा तो पता चला के केवल और केवल यह अक्वारी सुर्खियां ही वहाँ पर नजर आ रही थी ना वहाँ पर धरातर पर लेग थी ना वहाँ पर 20 लेटर थे ना इस्ताफ था यहां तक की जितनी चर्चा की जाए उतनी कम है हम नहीं चाहते है कि कोटपुट्टी के राजकिये वीडियम हॉस्पिटल की वो जिला इस्तिती को एक एक बाद को हम आपसे शेयर करें लेकिन अब इस समय रहते यहां के जड़ प्रतीमीजीओं के द्वारा यहां के विभागिये प्रतीमीजीओं के द्वारा कोई कदम नहीं उठाया गया और जिस कदर यहां पर COVID के पेशेंटों की संध्या बढ़ रही है तो वो दिन दूर नहीं कि अवाम सवड़कों पर होगी और जवाब देहित प्रशाशन की होगी इसलिए हम यह चाहते हैं कि जो राशी एक करोर पांच लाग रुपए की राशी स्विक्रत की गई थी उसे शिंक्रता से उसका उप्योर करते हुए और COVID लैब को जल्दी से जल्दी स्थाफिक करने का प्रियास किया जा सके चलिए इसकी विस्त्रित जान करें यह लिए हम आपको लिए चलते हैं कोड़ पूटली जिला इसलिए राज़गे बीडियम हॉस्पिटल जहां लैब के अंदर हम प्रवेश करेंगे आखिर लैब की वरतमान इस्तितिक क्या है क्या कहते हैं वहां के PMO डप्टर चेतन अबर आता है और देश और प्रदेश दोनों ही अपने अपने लेवर पर देश वासियों के लिए उसके जन हित के लिए बहुत सारी योजनाओं को सामने लाने की कोशिश कर रहे हैं आज ही के दिए हम बात करें तो जिसके प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी ने ती अलग तो वहीं राजस्तान प्रदेश के दी बात करें तो मुख्यमंत्री अशोग गहलोत के द्वारा आठ महीने में चोथी बार कोविड की जो जांच है उसको उन्होंने बारा सो रुपए से घटा करके और आज आठ सो रुपए कर दिया है यानि कि जितने भी निजी होस्पिटल है उसमें भी अब ये कोविड की जांच हो सकेगी और उसकी जो राशी होगी वो आठ सो रुपए उसकी राशी होगी वहीं रुसा के अंतरगत 70 एड का एक आईस्यू यू वार्ड तयार किया गया है यदि बात की जाये 6 जिलों की तो PCR के अंतरगत कोविड लेब का शुवारं भी आज ही किया गया है लेकिन बड़ी तकलीव की है ये बात के राजस्थान का जैपूर जिले का कोटपूटली क जिला बेशक ना सही लेकिन जिले से कम नहीं है यानि प्रदेश भर में अजमेर का केड़ी और जैपूर जिले का कोटपूटली का राज किये जिला इस्तरिय वीडियम हॉस्पिटल ही वह उस्पिटल था जहां एक करोड़ पांच लाग की राशी से स्विक्रत होकर गे और बीडियम हॉस्पिटल की विजिट की तो आखिर क्या कहते हैं वहां के पी एमो डाप्र चेतन रावत हम उसे जानने की कोशित करें हमारे साथ मुझूद है डाप्र चेतन रावत मैं आपसे यह जानना चाहूंगा कि आखिर कोविड लैब को लेकर के क्या कुछ वबस्ताए हमारे यह बीडियम हॉस्पिटल में मुझूद है आप उसे बताएं कि आखिर यह जो लैब के लिए जो राशी स्विक्रत हुई थी एक करोड और पांच लाग की राशी थी उसमें से कितनी राशी अभी बीडियम हॉस्पिटल को मिल चुकी है और कितनी राशी अभी आना है और यदि अभी तक यहां के लोगों के जो सेंपल लिये जाते हैं उसकी जो जांच रिपोर्ट है वो लेट हो रही है आप पताएं कि आखिक कोट पूटली जिला इस तरिये बीडियम हॉस्पिटल में अभी तक जादी कोविड जांच लैब शूर नहीं हो सकी है तो उसक कि वज़े क्या है दोक्र चतने रावत प्रिंस्पल स्पेशलिस्ट एनस्थेश्या और प्रमुक्षी किसार दिखारी राज के वीडियम है कोट पूटली जाता है कि कोविड को लेकर के केंद्रिये और प्रदेश इस्तर पर बड़ी बड़ी गोश्णाएं की गई और कोट कोविड लेब के लिए कितनी राशी स्विक्रत की गई और उसके क्या संसाधन अभी आपने जटाएं कोविड लेब यहां पे खुला जाना सरकार के दोरा प्रस्ता वित्था और उस संदर में कारे चल रहा हैं सारी विवस्था और मुस्ट SMS के थ्रू है सारी मशीने SMS के थ् मैंन पावर भी उन्हीं के थ्रू आएगी उसके लिए बजट सेपरिट है फिलाल हमारे पास रिनोवेशन के कारे के लिए और बिजली से संबंदित कारे के लिए जो इस लैब से संबंदित होना है उसके लिए 20 लाग रुपे हमारे पास ट्रांसफर होके आए हैं उस 20 तरह ये काम किया जा रहा है उनको उनके एस्टिमेट के मसाद इतना पैसा बेजा जाना था वो पैसा ट्रांसफर किया चुका है वह कार्या सेविल वालों का और रिलेक्ट्रिकल वालों का आप से समन्वय के साथ जारी है और इसके शेक रीपोर्ण होने की संबाबना है सब्सक्राइब के लिए अलग से डिमांड की गई थी अलग से राशी स्विक्रत होनी थी और इस्थानिय विधायक और राज्यमंत्री ने बार बार इस बात को कहा है कि कोविड लैब किसी से सब मतलब उससे जुड़ेगी नहीं लेकिन आपने तो एस्टेंशन लैब जो रिनोवेट करागे और लैब को जोए शिक्री शुरू किया जाए हमारे प्रयास उसी तरफ है कि इस लैब को रिनोवेट करागे और इसको ज़ल्दी शुरू किया नई बिल्डिंग के लिए अगर यदि होता है तो नया ब्लॉक कोविट का बनवाया जाएगा इसमें 20 दो भी क Growing with me I'm company दें के नाम पर क्या ऐए मशिन्म नाम पर में मैं कॉप्री के एज खुनाइबने का एक साथ पर अब वेंटीलेटर यहां काफी चर्चा का विषय रहा है, अलग अलग मीडिया के जरीया अलग अलग बातें रखी गई हैं सामने, कुल कितने वेंटीलेटर इस कोविड काल में आए, और कितने अभी वरकिंग में हैं और नहीं हैं, तो क्यों नहीं? गूर इस सगाल में और इस सब्सक्रीफ मरण पीन वेंटमेडर से इस काल में 77 वेंटिलेटर आय तक सबाइस और जो इंस्टाल सिंग है कब लिए कने का क्या आदन मी मरू परłbyर कर चुके हैं कि या 16 स qui, जहां एक और है संसाधन की सुर्खियां बटोरी जा चुकी है। कि उसके बहुंत की हिए टिए में बटोरी जाए। कि या रही है उसकी बज़े क्या मानते हैं कब तक आपको लगता है क्या 2020 में हम अपने इस लैब को कम्प्लीट हो जाएगी उसके बाद रिपोर्टिंगे प्रवलम नहीं आएगी अभी क्या है सेंपल जैपुर बहिजा जाते हैं एसमेस में वहां वो उनके जो भी वर्कलोड होता है और भी जैगे सेंपल साते हैं उनके पास तो रिपोर्ट आने में कुछ भी लंब होता है यह उन्हीं के पार्ट के उपर है और इसके साले इसके लिए किसी भी अत्यक जम्मेदार नहीं है आपने देखा डॉक्टर चेतन डावत ने भी बताया कि अभी तक कोटपूदली बीडियम हॉस्पिटल गो केवल और केवल 20 लाग रुपे की राशी ट्रांसफर की गई और 20 लाग की राशी के अंतरगत भी 19 लाज सम्थिंग की राशी उन्होंने एक प्रॉपर चैनल है कि कभी यहां पर कोविड के पेशेंटों की संख्या बर सकती है ऐसे हालात में यहां चालू नहीं होती है तो एक बहुत बड़ी वजह है एक और बड़ी बात जो कि अभी आपके साथ निकल कर सामने आई वह यह है कि लैप अलग से बराई जानी चाहिए थी यानि एक तर टेंगसें लैप थी उसी लैप का एक बहुत बड़ा हिस्सा काट करके कोविड लैप में कनवर्ट किया जा रहा है उसका रेनोवेशन किया जा रहा है और इतना ही नहीं बीडियम हॉस्पिटल की ही उस यथा इस्तती में के दो भवन उस कोविड लैप के नाम पर हो सकेगी चलिए ये सारी बाते रही कोविड लैब को लेकर अभी दो राजधानियों के बीच की योजा कड़ी कहा जाता है कोड़ पूदली निसंदे दो राजधानियों के बीच जिला इस तरिये राजकी बीडियम हॉस्पिटल इस छेत्रगी लाइफ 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 जो सबसे पहला सोपान होता है वो है यहां का ट्रॉमा सेंटर आखिर बनाया किस उद्देश से गया था क्या ट्रॉमा सेंटर से चुड़ी हुई फैसलेटीज हैं कितनी यहां पर एम्बूलेंसे जो हैं वो कितने संसाधन से लेस हैं और किस तरह से एक मिनी हॉस्पिटल के रूप एक मुएवर हॉस्पिटल के रूप में या कहीं लाइफ लाइन की भूनिका निवा सकती है आखिर कोट पूटली राजगिये बीडियम हॉस्पिटल के ट्रॉमा सेंटर से क्या क्या विवस्था हैं इसके लिए मैं फिर एक बार आप अप्टर चेतन रावत के पास वो पताएंगे कि आखिर बीडियम के ट्रॉमा हॉस्पिटल में क्या कुछ संसाधन मुझूद है ड़क्ता मैं आपसे आपर यह जाना चाहूंगा कि आखिर कोट पूर्ली का जो ट्रॉमा सेंटर है उसकी टाइमिंग्स क्या है कितने चिकित्सक महां पर एंवरी टाइम महा बाद कर सकता है जैंतलाइक इतनी अंबूलेंसे जहां विवस्था आएं और किस तरह से अंबूलेंस यहां पर संचाली होती रही है यह उस्पिटल के डवलोपमेंट को लेकर इदि हम बात करें तो यहां के ट्रॉमा सेंटर की क्या पोजिशन है ट्रॉमा सेंटर चल रहा ह वहाँ पे हर समय दो चिकेश सर एमर्जेंसी में 24 घंटे उखलब रहते हैं जो कि ट्रॉमा से आने वाले किसी भी केस को अटेंड करता है या इसकी बढ़ुत्री किया जाने की बात वाद एस्टेंशन की बात वह जैसे अब आप ने का ले बेक्ष्टन हो रही है ऐसे और कौन-कौन से कारे इस समय वीडियम हॉस्पिटल में जारी है उसकी जानकारी भी गुज्दे है पीछे में में अलग से जारी है चल रहा है उसके लिए एंजी पीएस जो रूम दिया जाता है जिसमें रूम में सिलिंडर्स लगाए जाते हैं में सेंटर ऑपरेटिंग सेंटर जो है वह निर्मान कारे उसका शुरू है जाम शेलर्स जो आंजी यह ज़िए जिनका काम अभी हलमें शूरू हो जाएगा जगे चिन्नित करके उनको बता दी ऑई है काम अभी शूरू हो जाएगा 12 कौर्डर सेन्क्षण आने बांकि है इसके P.I.P. में प्रोसेस चल रहा है और उनकी संक्षण आते ही वो शोलर पार्डर आफ अर बतार है जो काफी महगी है जो शाहیद दिने चुनिय हॉस्पी तसके लेटे है उसमें सबी फेसिलिटीज है उसमें मरीज को किसी भी कंडिश मेरीज को रिसक्सिटेशन करने के भी विवस्ता उसमें है बात यदी की जाए सब्सक्राइब को लेकर गे तो अखेला कोई वेक्ती डिस्जिजन नहीं ले सकता है जए पीमो आप सोसाइटीज के चेहरपसन भी है तो MRS अपने आप में एक बोडी है आपके वीडियों होस्प में जो बजट इखटा होता है चेकेसालेगा पैसा जो इखटा होता है या किसी और तरह इसंपन्डिंग जो भी आती है उसके उ-सके यूट्राइशन के लिए हैं उसमें किस तरह उसको यूट्लाइज के जाना है उसके पर कूछ गैड्लाइन से उसको फालो करते हुए है उसके लिए दबायां भी खरियते जाती हैं उससे अस्पदाल के लिए एक्रिमेंट्स भी खरीडेते जाता हैं अस्पदाल के लिए कोई और चीज खरीदी या मैन पावर रखी जानी है आवशकता है तो भी उसके थोरी जाती है लेकिन सरकार के द्वारा कुछ चीज़ें प्लेस्मेंट एजनसी के थुरू कर रखी है तो प्लेस्मेंट एजनसी के द्वारा हमको लेनी पड़ती है उसका पेमेंट प्लेस्मेंट एजनसी का उसका अर्मर्स के थुरू होता है इसमें कोई नई चीज़ अगरम करना चाहते ह प्रस्ताव पेश के अनू हुए गाह凌नी हुए। ब साइघ्पक्रती कि आरे-मरेस कमिटी के अनूतर के पश्चा करियाखवुन दीuentागा ज्राइस्थान मेडिकल्ड रिलीव स्थाइटी इसके चेयर पर संगे उमरे राई डेरिकर था इस्थानिय इस सपर पीमो इस्थानिय MLA, एकाउंट हैं और अन्य सदस्ते हैं अमर्स की फंडिंग के सोर्स क्या है पंडिंग जो पैसे घट्टा होता है जैसे बढ़ती मरीदों की इंडो टिकेट की जो चार्जेस हैं जो आउपीडी के चार्जेस हैं या कभी चिकिसाले की एंपलेंस जाती है उसकी इसकी फ्रूजर रसीत करते हैं या कोई सट्विट विकराइज जारी होते हैं उनके लिए जो सर्दाद द्वारा निधारे थीस है विभिन कामों के लिए वो फीस का पैसा उस आर्मर्स के उसमें जमावता है पार्किंग पीसी में शामिल है पार्किंग के जो टेंडर दिय हीय dopo कि जी जते हैं जीके सले मं एक बरेस्टोर की समीटी बनीवी है वो समयती किसी भी आपात इस्तिति में जैन में सामने दूने दिलनीके आवशिक्ता छोती है आपकर बादेस मस से उसमें नने के लिए यह जाते हैं दिनिरून का का लिए क्याता हो कि